नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो दोस्तों, आप लोग मेरे कंपनी लॉ के लेक्चर्स रेफ़र कर रहे हो, Income Tax के लेक्चर्स रेफ़र कर रहे हो और बहुत अच्छा फीडबैक भी मिल रहा है। काफ़ी बच्चों का कहना है कि सर आपने सैलरी नहीं कराया, सर कैसा पेपर आएगा, इसका प्रैक्टिकल भी आता है, थ्योरी भी आता है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि चलो ठीक है, एक सैलरी मैंने नहीं पढ़ाया था, अब मैं सैलरी भी पढ़ा देता हूँ, ठीक है। और देखते हैं। और प्लस मैंने आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए ना अपने मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट में आप जाओगे तो इसमें DUSOL 10 ईयर है, इसका मैं रीनेम कर दूंगा, DUSOL 10 year of income tax है ये, ठीक है। अग-, अगर आप इसमें जाते हो तो करीब मैंने 45 वीडियोज़ डाल रखी है, इसमें सिर्फ और सिर्फ मैंने प्रैक्टिस ही कराया है Income Tax का, जो 10 ईयर है, जिसमें पिछले साल के क्वेश्चंस होते हैं, आपको आइडिया लग जाएगा इसमें कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, ठीक है ना। तो ये <clears throat> ये मैंने इसमें अपलोड किए हुए हैं, करीब 45 लेक्चर्स हैं और ये सारे लेक्चर्स 5 से 7 मिनट के ही हैं। तो अगर आप इन 45 लेक्चर्स को भी कर लेते हो तो आपको आइडिया लग जाएगा कि Income Tax का पेपर कैसा आएगा और कैसे कैसे क्वेश्चंस अभी तक पास्ट ईयर के क्वेश्चंस में भी पूछे गए हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपने कोई एक चैप्टर नहीं किया तो पेपर नहीं कर पाओगे, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि सैलरी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है तो मैं सैलरी भी करवाऊंगा और आज ही शुरू करेंगे सैलरी भी, क्योंकि अब आपके पेपर आ, पेपर आ गए हैं, ठीक है। तो ये देखो, आप ये प्लेलिस्ट रेफ़र कर सकते हो DUSOL 10 ईयर, 45 लेक्चर हैं इसमें, ठीक है, और यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हो। तो चलो ये तो बात हुई प्रैक्टिस की, लेकिन अब हम शुरू करते हैं अपना सैलरी वाला हेड। चलो जी, ये है लेसन नंबर 5। जस्ट ऑफिस से आया हूँ मैं और बच्चों के कमेंट मैंने देखे हैं तो मुझे लगता है रिकॉर्ड करना चाहिए वीडियो। चलो जी, ये है page number 38, 245 out of 245 pages. तो 38 पेज पे लेसन नंबर 5 सैलरी। तो सैलरी के चैप्टर को उन्होंने 3 पार्ट में बांटा है, तो हम यहाँ पे करने जा रहे हैं सैलरीज 1 यूनिट 1, ठीक है। अब इसमें हम क्या-क्या सीखेंगे, ऑब्जेक्टिव क्या है, बेसिक्स क्या है, अंडरस्टैंडिंग कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स के, basis of charge, retirement benefits और समरी। तो देखो नाम से ही पता चल रहा है कि ये सैलरी जो है one of the 5 heads of income जो है, 5 हेड्स हैं इनकम के, कौन कौन से याद है आपको? याद हो जाना चाहिए। Capital gain, income from house property, salary, profit and gain from business और प्रोफेशन और इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। इन पांचों में एक हेड है सैलरी, मतलब ये कि इंसान अपनी कमाई कहाँ कहाँ से कर सकता है। तो सबसे पहला मेरा सपना, आपका सपना यही होता है कि भाई चलो अच्छी अच्छी पढ़ाई लिखाई कर लें और जॉब करते हैं, बिजनेस फिर बाद में देखेंगे। या बिजनेस है तो बिजनेस तो बिजनेस इनकम हो गई, लेकिन जॉब में जाएंगे तो कौन सी इनकम होगी? सैलरी इनकम होगी। तो जब मुझे सैलरी मिल रही है, आपको सैलरी मिलेगी और मिल भी रही होगी, तो इन सैलरी पे क्या असर? कभी हमने सैलरी पे टैक्स के बारे में सोचा ही नहीं, तो सोच लेते हैं सैलरी पे क्या टैक्स होगा। तो सबसे पहली बात तो ये है कि सैलरी हम इतनी तो कमाए, इतनी तो हमारी सैलरी होनी चाहिए जिस पे टैक्स की बात आए। ठीक है, तो सर सैलरी की बात कैसे? तो अब मान लो स्लैब जो है इस टाइम अगर लेस देन 250 है <clears throat> तो फिर टैक्स ही उसका नील है, जीरो है, है ना। मोर देन 250 है और लेस देन 5 लाख है तो 5% है, 12,500 उसका टैक्स बन जाएगा। सैलरी 5 लाख से ज़्यादा है और लेस देन 10 लाख है तो ये जो 5 लाख का गैप बच गया, इस 5 लाख पे 20% तो ये 1 लाख हो जाएगा। <clears throat> और मोर देन 10 लाख है, मान लेते 15 लाख का पैकेज है, तो 5 लाख बच गया, मोर देन 10 लाख में 5 लाख, तो 5 लाख का 30% तो 1.5 लाख ये टैक्स हो गया। तो 2.5 लाख और 2,62,500 ये हो गया, इस पर 4% और ऐड कर दो। अच्छा सर यहाँ तो टैक्स की बात आ गई। तो ये जो सैलरी में जो लोग काम करते हैं, मान लेते हैं किसी की अगर 15 लाख की इनकम है तो ये तो ये चाहेगा कि यार मुझे डिडक्शन मिलना चाहिए। अब डिडक्शन मिलना चाहिए तो उसके लिए वो कैसे काम करेगा? तो बोलेगा मुझे यार सैलरी स्लिप दे दो, अपनी कंपनी में जाएगा बोलेगा मुझे सैलरी स्लिप दे दो। तो उसने सैलरी स्लिप में देखा, उसमें लिखा है बेसिक सैलरी, ठीक है, मान लेते हैं इस बंदे की सैलरी 1 लाख है महीने की, तो अब 1 लाख की सैलरी में उसने देखा यार बेसिक है 60,000, एच आर ए है, हाउस रेंट अलाउंस है, मतलब मुझे रहने के लिए भी अलाउंस दिया जा रहा है, 20,000 है, ट्रांसपोर्ट अलाउंस है 1,000 है, ऐसे ऐसे करके बहुत सारे अलाउंस हैं, और ये सब मिला के उसको दे दिया भाई 1 लाख रुपए तुम्हारी सैलरी है। तो ये कहेगा कि यार आपने मुझे रहने के लिए दिया पैसे, मेरी सैलरी का part H R A house rent allowance है, तो मुझे उस पर ना डिडक्शन मिलनी चाहिए क्योंकि मैं रेंट भी तो पे करता हूँ। तो ये सारे जो क्वेरी कि भाई वो ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्टिव ये रहेगा कि यार इस पे ना मुझे टैक्स कम देना है। अब जिस सैलरी पे टैक्स ही नहीं तो उसके लिए हम क्या पढ़ें? हम यहाँ पे ये पढ़ रहे हैं कि सैलरी इतनी होगी, इस पे टैक्स बनेगा, और फिर हम टैक्स कैसे कंप्यूट करेंगे, टैक्स से कैसे बचा जा सकता है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे देखेंगे। तो यही इस चैप्टर का जो ऑब्जेक्टिव है हमें सिखाने का, वो यही है।
ठीक है। तो अब पहली बात तो ये कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय रिलेशनशिप होना चाहिए। सैलरी कौन देता है भाई? सैलरी तो वही देगा ना जहाँ पे आप नौकरी करेंगे, और नौकरी मीन्स कि जो रिलेशन है वो एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का है। अब मान लेते हैं कि मैं कहीं जॉब नहीं करता, लेकिन मैंने किसी पर्सन से कॉन्टैक्ट किया कि मैं आपको कंसल्टेंसी दूंगा, मैं आपको टैक्स की कंसल्टेंसी दूंगा, मैं आपको बताऊंगा कि टैक्स के कौन-कौन से लॉ को आपको फॉलो करना है। लेकिन जो मैंने उससे कॉन्ट्रैक्ट किया वहाँ एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का कॉन्टैक्ट नहीं किया, वहाँ मैंने बोला मैं आपका कंसल्टेंट हूँ, मैं आपको प्रोफेशनल सर्विस दूंगा। मैं तो मैंने वहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्ट किया वो एज ए कॉन्ट्रैक्टर हूँ मैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या मेरे और उसके बीच एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशन है? नहीं है। तो क्या उसके लिए सैलरी है? नहीं। तो फिर सर इस वाली इनकम को कौन से हेड में टैक्स करेंगे? तो ये वाली मेरी जो <clears throat> इनकम होगी वो income from business and profession, जो बिजनेस और प्रोफेशन है उससे होने वाली इनकम मानी जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप होना बहुत ज़रूरी है। तो एम्प्लॉयर में कौन-कौन से आ जाएंगे? एम्प्लॉयर में भी इंडिविजुअल, मैं एक इंडिविजुअल हूँ, मैं एक अकेला हूँ, लेकिन मैंने मेरा काम मेरे पास ज़्यादा है, मैंने एक दो बंदे को हायर कर दिया, तो इंडिविजुअल, कोई firm, partnership firm, association of person, company, local authority, central government, state government, इन सब में नौकरी करने वाले लोग के लिए ये एम्प्लॉयर हो जाएंगे, ठीक है। एम्प्लॉय फुल टाइम भी हो सकता है और पार्ट टाइम भी हो सकता है। एमपी और एमएलए को हम एम्प्लॉय ट्रीट नहीं करेंगे गवर्नमेंट का, तो रेम्यूनरेशन जो है इनकी वो जब एम्प्लॉय नहीं है तो इनकम फ्रॉम सैलरी के हेड में टैक्सेबल नहीं होगी, बल्कि इनकी इनकम जाएगी इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में। तो ये थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो मैं यहाँ पे आपको दे रहा हूँ। However, pay and allowances received by chief minister of state are assessable as salary. लेकिन जो सीएम जो पे और अलाउंसेज ले रहा है, सीएम को जो सैलरी मिल रही है, ठीक है ना, वो उसको हम सैलरी ही बोलेंगे। एमपी एमएलए का नहीं होगा, लेकिन सीएम का होगा इन व्यू ऑफ प्रोविजन। तो जब सीएम का होगा तो फिर उसकी इनकम फ्रॉम सैलरी मानी जाएगी, ना कि इनकम फ्रॉम अदर सोर्स, ठीक है। Note, any salary, bonus, commission, remuneration by whatever name called, चाहे आपको सैलरी दी जा रही है, चाहे आपको बोनस दिया जा रहा है, कमीशन दिया जा रहा है, कोई भी पैसा आपको दिया जा रहा है, वट एवर नेम कॉल्ड, किसी भी नाम से, ठीक है ना, चाहे आपको पार्टनरशिप फर्म से मिल रहा है, तो ये सब आपके यहाँ पे माना जाएगा कि भाई ये सैलरी है, सैलरी इनकम है, ठीक है ना। अब पार्टनर, अब यहाँ पे देखो एक एक्सेप्शन है ये बेसिकली, वहाँ पे अगर आपको कुछ भी मिल रहा है तो वो सैलरी मानी जाएगी, लेकिन अगर कोई पार्टनरशिप फर्म में कोई बंदा पार्टनर है, ठीक है, तो ऐसे में इनकम फ्रॉम सैलरी नहीं कैलकुलेट होगा या नहीं कंप्यूट होगा, क्योंकि पार्टनरशिप फर्म में आप पार्टनर बन रहे हो, किसी के एम्प्लॉय नहीं बन रहे, तो ये इसका एक्सेप्शन रहेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप नहीं है फर्म और उसके पार्टनर के बीच में।
जैसे मैं अपनी कंपनी में काम करता हूँ, मुझे चाहे वो सैलरी दे, बोनस दे, कोई भी कमीशन दे, कोई भी रेमुनरेशन दे, तो मेरा यहाँ पे एम्प्लॉय एम्प्लॉय का एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशन है, तो यहाँ पे मुझे इनकम फ्रॉम सैलरी में मेरी इनकम हेड वो टोटल की जाएगी, कंप्यूट की जाएगी। लेकिन अगर मैं कहीं किसी पार्टनरशिप में पार्टनर हूँ तो मेरा वहाँ पे एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशन नहीं है, तो वहाँ पे मेरी income as a salary treat नहीं होगी, ठीक है ना। Such remuneration how is taxable under the head PGBP। और ऐसे पार्टनर्स जो पार्टनरशिप फर्म में कोई पार्टनर है उसके हाथ में जो पैसा आ रहा है, जो उसको पैसा मिल रहा है पार्टनरशिप फर्म से, उसको ट्रीट करेंगे पीजीबीपी में, profit and gain from business और प्रोफेशन, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलते हैं, no no difference between salary and wages. यार वेजेस कह लो या सैलरी कह लो, बात एक ही है, तो कोई भी डिफरेंस नहीं है। सैलरी की जगह अगर वेजेस भी लिखा है तो वेजेस भी सैलरी का ही दूसरा नाम है, ठीक है। Arrears of salary, arrears of salary क्या है कि पिछले साल की सैलरी रुकी हुई थी, एरियर था, वो इस बार दिया गया है। कई बार क्या होता है कंपनीज में आपका ना इंक्रीमेंट हो जाता है, तो इंक्रीमेंट मान लेते हैं चार महीने पहले इंक्रीमेंट हो गया, लेकिन दिया जा रहा है चार महीने बाद, तो जब चार महीने बाद दिया जाता है तो चारों महीने का ना टोटल कर लेते हैं, फिर उसको लिख देते हैं यार एरियर बन रहा है तुम्हारा, तो एरियर पैसा भी तुम्हें मिलेगा। तो salary due to an assessee in an earlier year, पिछले साल की salary which was neither paid nor a charge to the tax, या तो वो पैसा दिया नहीं गया पिछले साल, ना ही उस पर कोई टैक्स कंप्यूट गया, तो इस बार उसको पैसा मिल रहा है ना, इस बार उसको बोलेंगे arrear of salary and thus taxable under the head income from salary, और इस बार उसको इनकम फ्रॉम सैलरी हेड में ट्रीट कर लेंगे। It is taxable on receipt basis, इसका जो टैक्सेबिलिटी है अरियर्स ऑफ सैलरी का रिसीट बेसिस पे, जब पैसा मिल जाएगा तब ट्रीट करेंगे सैलरी, नहीं मिला तो नहीं मानेंगे, मतलब एक्रूअल के बेसिस पे नहीं टैक्स किया जा सकता। In this case recipient can claim under section 89, 89 में इसको रिलीफ मिल जाता है अरियर सैलरी के केस में, ठीक है। नाउ एडवांस, एडवांस सैलरी क्या है? Salary received in advance is taxable in the year of receipt. जिस टाइम आपने एडवांस सैलरी ले लिया, जब ले लिया तो मान लिया जाएगा ये इसी ईयर का सैलरी है। It will not be taxable again in the relevant year which it becomes due. मैंने मान लो एक साल पहले, आ, एक साल आगे का एडवांस सैलरी मैंने आज ही ले लिया, तो आज तो मैंने रिसीट बेसिस पे उस पर कंसिडर हो जाएगी मेरी सैलरी इनकम और मैं टैक्स भी दे दूंगा, लेकिन अगले साल जब उसका रियल टाइम आएगा कि हाँ भाई इस साल के लिए पहले तुम्हें दे दिया गया था सैलरी, तो पहले तो तुमने टैक्स कर दिया, तो अब जब मैं वो साल अब आ गया जिसमें मैं अपना काम कर रहा हूँ लेकिन पैसे तो मुझे मिलेंगे नहीं, तो इस बार मैं कोई टैक्स नहीं दूंगा क्योंकि मेरी इनकम इस बार होगी नहीं। पहले मैंने एडवांस सैलरी लेके उसको कंसिडर कर लिया इनकम और आपको टैक्स भी दे चुका हूँ, ठीक है।
Salary paid by foreign government, foreign government salary क्यों देगी? देखो फॉरेन गवर्नमेंट के कुछ लोग, जैसे अलग अलग देशों की एम्बेसी है इंडिया में, जिसको बोलते हैं राज राजदूतावास या दूतावास करके बोलते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे जो लोग काम कर रहे हैं फॉरेनर्स होते हैं, चाइना के दूतावास में चाइना के होंगे, अदर अदर दूतावास में वहाँ के लोग होंगे, तो इनको वहाँ की गवर्नमेंट पैसा देती है, हमारी गवर्नमेंट क्यों देगी, ठीक है ना। तो salary paid by foreign government to its employee serving in India is taxable under, तो ऐसे लोगों की भी ना इंडिया में टैक्स करेंगे और उसको बोलेंगे तुम्हारी सैलरी इनकम, ठीक है। Income Tax का सेक्शन 9 तो ये कहता है ना, income deemed to accrue और arise India, income received और अराइज इन इंडिया, ये सब इंडिया में टैक्स। तो ये बंदा इंडिया में ही तो सैलरी रिसीव कर रहा है, चाहे तो फॉरेन गवर्नमेंट दे रहे हैं, उससे कोई लेना देना नहीं। Salary from more than one employer, एक से ज़्यादा एम्प्लॉयर से सैलरी मिल रही है, तो salary received by an employee from more than one employer during the same previous year, then total salary received from all employee is taxable under the head income from salary. ये कैसे होगा? मान लो कि मैं किसी कंपनी में काम करता था, हमारा प्रीवियस ईयर कब से शुरू होता है, 1 अप्रैल 2022 से शुरू हुआ, फिर 31 मार्च 2023 को खत्म हो जाएगा। इस इस दौरान मैंने 6 महीने किसी कंपनी में काम किया, वहाँ भी सैलरी ले लिया, और फिर उसके बाद कंपनी स्विच कर दिया, कंपनी बदल दिया, दूसरी कंपनी में चला गया, फिर वहाँ भी सैलरी ले रहा हूँ, तो मेरी वो वाली भी सैलरी और आने वाली भी सैलरी जो करंट एम्प्लॉयमेंट में है वो सब कैलकुलेट किया जाएगा टैक्स के पर्पज से, ठीक है। Salary from former employer, salary पिछले कंपनी से, फॉर्मर एम्प्लॉयर मतलब क्या, पिछले कंपनी का जो एम्प्लॉयर था मेरा, प्रेजेंट एम्प्लॉयर और प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयर, या फिर आगे कहीं जा रहा हूँ उसकी वजह से अगर मुझे मिल गया। तो एक बार मेरे साथ क्या हुआ था पिछले साल कि मैंने जिस कंपनी को छोड़ा वहाँ से मुझे सैलरी लेनी थी, लेकिन मैंने नोटिस पीरियड पूरा सर्व नहीं किया, तो उन्होंने मेरा सैलरी काट लिया कि भाई रिकवरी कर ली उन्होंने सैलरी। बट मैं जहाँ जाने वाला था फर्दर नई कंपनी में, तो वहाँ मेरी कंडीशन यही थी कि मेरा जो भी डिडक्शन होगा मेरी सैलरी से, क्योंकि मैं अपनी पूरी नोटिस पीरियड जो 50-55 दिन की नोटिस पीरियड है मैं वो सर्व नहीं करूँगा, मैं वहाँ 15 दिन ही काम करके आपके पास आ जाऊँगा, तो आपको ना वो पैसे मुझे वापस देने पड़ेंगे जो मेरी पिछला फॉर्मर एम्प्लॉयर मेरा पैसा काट लेगा मेरी सैलरी से, जो मेरा फुल एंड फाइनल अमाउंट बनाएगा। तो उसने वो मान गया, ठीक है, तो मैंने उसको सर्टिफिकेट दे दिया। तो देखो इस केस में क्या है, पिछले कंपनी से जितनी सैलरी मिली वो तो है ही, ठीक है, फुल एंड फाइनल जो अमाउंट मिला वो तो है ही मेरी सैलरी का पार्ट, लेकिन वहाँ से जो पैसा मेरा कटा और मैंने इस कंपनी से, करंट कंपनी से जो पैसा ले लिया, ज्वाइनिंग के टाइम पे ही मैंने बोनस ले लिया, उसे बोलते हैं ज्वाइनिंग बोनस बोलते हैं कि भाई आप आओ हमारे पास आके आपने एहसान किया तो ये लो आपका जो पैसा कट गया ना पिछली कंपनी ने जो काटा वो हम तुम्हें दे देंगे, तुम्हारे नुकसान की भरपाई कर देंगे। तो यहाँ पे जो भरपाई हुई है ना वो अमाउंट भी सैलरी का पार्ट रहेगा। तो यही है, पिछला employer, current employer, prospective employer, जो भी आपको पैसा मिलेगा, ठीक है, उसको हम इनकम फ्रॉम सैलरी मानेंगे।
अब है टैक्स फ्री सैलरी, मतलब वो सैलरी जिस पे टैक्स ही नहीं होगा। If tax free salary is paid by the employer, employer ने अगर आपको सैलरी दी जिस पे टैक्स नहीं होगा, the employee has to include his taxable income not only the salary received but also the amount of tax paid by the employer on the tax free salary income from the employee. ये क्या है? अब मतलब ये टैक्स फ्री सैलरी का मतलब ये होता है कि एम्प्लॉयर ने बोला देखो हम तुम्हें 15 लाख देंगे, ठीक है, 15 लाख पे गवर्नमेंट को इतना टैक्स देना पड़ेगा, 3,12,000 समथिंग हमने कैलकुलेट किया था। तो ये जो 3,12,000 है ना वो भी हम ही दे देंगे, तुम टेंशन मत लो। तो ऐसे केस में ना जो टैक्स फ्री सैलरी में उसका 15 लाख तो इनकम मानेंगे ही मानेंगे, प्लस 3 लाख समथिंग जो भी वो टैक्स बिहाफ पे दे रहा है ना वो भी उसकी इनकम फ्रॉम सैलरी ही मानेंगे, वो भी उसको क्या मानेंगे, इनकम फ्रॉम सैलरी, इसीलिए बोलते हैं tax free salary. Foregoing of salary मतलब सैलरी को छोड़ देना। One salary is earned by the employee, employee ने एक सैलरी अर्न कर लिया, it becomes taxable in his hand तो he may though he may he may consequently waive the right to receive the same from his employer. देखो उस एक बार तो सैलरी एक्रू हो गई, लेकिन उस बंदे ने बोला ठीक है अब मुझे सैलरी नहीं चाहिए, तो सच वॉलेंट्री वेवर और foregoing by an employee of salary due to his merely an application of income and is chargeable to tax under the head. मतलब ये कि भैया तुमने तो सैलरी अर्न किया, लेकिन अब तुम खुद ही बोल रहे हो कि नहीं नहीं मुझे सैलरी नहीं चाहिए, मैं वेव ऑफ कर रहा हूँ, तो जो फॉरगोइंग ऑफ सैलरी है ना वो भी आपकी सैलरी का पार्ट हो जाएगा। प्लेस ऑफ एक्रूवल मैंने अभी बताया, सेक्शन 9 बोलता है कि इनकम एक्रूड और राइज इन इंडिया और या इनकम रिसीव और अराइज इन इंडिया, ठीक है, तो ये इंडिया में होना चाहिए। तो ये सारा का सारा वही पॉइंट है। Now method of accounting not relevant, आप अकाउंटिंग किस मेथड से करते हो, कैश बेसिस, एक्रूअल बेसिस, वो कोई मैटर नहीं करता है, वही बात यहाँ पे लिख दी है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1, प्रॉब्लम 1 करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि अभी तक समझ में आया होगा जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। N is an employee, N एक एम्प्लॉय है, X Y Z private limited में काम करता है। मान लेते हैं आप X Y Z private limited में काम करते हो, आपको पैसे सैलरी मिल रही है पचास हज़ार रुपये पर महीने, which becomes due on the last day of each month. हर महीने के लास्ट में वो अमाउंट ड्यू हो जाता है, ठीक है, लेकिन ये दिया जाता है हर महीने अगले महीने के 5 तारीख को, जैसे कि अभी दिसंबर चल रहा है तो 5 जनवरी को पैसे दिए जाएंगे, ठीक है। Now explain the provisions regarding the computation of the salary taxable for the assessment year 2021। 2021 ये हो गया तो 19-20 इसका प्रीवियस ईयर हो जाएगा, तो अब इसकी कंप्यूटेशन करके दे दो।
तो बहुत सिंपल है, इसमें कुछ सोचना ही नहीं है। हम्म, क्या सोचना है इसमें यार, भाई पचास हज़ार है, बारह से मल्टीप्लाई कर दो, छः लाख। मैं बोल रहा हूँ ये जो टैक्स का पेपर है ना, कंप्यूटेशन बेस्ड कम है, लॉ बेस्ड ज़्यादा है। अगर आपको लॉ पता है, कानून पता है, तो आप पेपर कर दोगे, लेकिन आप ये मैथ्स की तरह सोचोगे ना कि मैंने सौ सवाल बना दिए तो मैं ये पेपर में कर ही दूंगा, ऐसा नहीं है। ये पूरे तरीके से लॉ है, कानून है, थ्योरेटिकल पेपर है, उस थ्योरी को कन्वर्ट करके प्रैक्टिकल बनाया जा रहा है, ठीक है। बस वही सारी चीज़ें आपको लिख देना होगा कि हाँ ठीक है, सैलरी चाहे रिसीट बेसिस पे हो, ड्यू बेसिस पे हो, फ़र्क नहीं पड़ता, विच एवर इज़ अर्लियर, है ना। नॉन गवर्नमेंट में सैलरी जब ड्यू हो जाती है, salary taxable receipt basis, assessment year में ये है उन्नीस बीस ये हो गया, मैंने जो ऊपर लिखा है वही यहाँ पे लिख दिया है कि हाँ भाई इसका असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस है तो इसका प्रीवियस ईयर उन्नीस बीस हो जाएगा, ये सैलरी अप्रैल दो हज़ार सत्रह से यहाँ से ले रहा है, वहाँ से ले रहा है, सारी कहानी उन्होंने लिख दी है। मैं ये मान के चल रहा हूँ पूरे साल इसने काम किया है तो बारह महीने से मल्टीप्लाई कर देते हैं, पूरी थ्योरी है, कुछ है ही नहीं इस क्वेश्चन में। चलो प्रॉब्लम नंबर टू करते हैं। N is an employee of X Y Z private limited, N employee है X Y Z private limited का, आप एम्प्लॉई हो X Y Z private limited के। His salary till March two thousand nineteen, March दो हज़ार उन्नीस तक उसकी सैलरी कितनी थी, चालीस हज़ार पर मंथ, ठीक है। From April two thousand nineteen his salary becomes fifty thousand per month. एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस उसकी सैलरी होगी पचास हज़ार per month. Salary becomes due on the first day of the next month, salary due हो जाती है अगले महीने की पहली तारीख को, लेकिन उसको पाँच तारीख को दिया जाता है। कंप्यूट करो असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस, तो प्रीवियस ईयर कितना हो जाएगा उन्नीस बीस, और उन्नीस बीस प्रीवियस ईयर शुरू कब होगा, एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से लेके इकतीस मार्च दो हज़ार बीस। अब देखो एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से तो इसकी सैलरी हो गई पचास हज़ार, ठीक है। देखो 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 क्या है, his salary till thirty first March was forty thousand. Okay देखो तो थर्टी फर्स्ट मार्च में इसकी सैलरी थी फोर्टी थाउजेंड, और ये सैलरी इसको कब मिली होगी, क्योंकि हर अगले महीने के पाँच तारीख को, तो अप्रैल महीने में तो इसको मिला है चालीस हज़ार, क्योंकि मार्च का पैसा अप्रैल में मिला। उसके बाद <clears throat> अप्रैल से लेके मार्च के महीने तक, मार्च अगले मार्च तक ये जो ग्यारह महीने बच गए, क्योंकि देखो इस महीने के अप्रैल में तो इसको मार्च की सैलरी मिल गई और इस अप्रैल की सैलरी उसको मिलेगी मई में, तो मई से लेके मार्च तक ग्यारह महीने होते हैं भाई। अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में मार्च का पैसा मिलेगा, तो अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में मिल गए चालीस हज़ार, ठीक है, मार्च का। फिर अप्रैल की सैलरी मिलेगी मई में, तो फिर मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, तो ये ग्यारह महीने बच गए। तो सर एक महीने में तो उसको मिल गए चालीस हज़ार और फिर ग्यारह महीने में मिल गए उसको पचास हज़ार, तो इसकी सैलरी कितनी हुई, कंप्यूट कर सकता है कोई?
चालीस हज़ार प्लस ग्यारह इंटू, तो ये हो जाता है पाँच लाख पचास हज़ार और ये चालीस हज़ार, तो ये हो गया देखो पाँच लाख नब्बे हज़ार उसकी सैलरी हो गई। वही सारी की सारी बात यहाँ पे उन्होंने लिख दी है थ्योरी में। चलते हैं, बहुत सिंपल है ये टॉपिक, आगे भी समझेंगे बहुत आसानी से। Now problem number three on advance salary. Advance salary के बारे में हमने पढ़ा है, रिसीट बेसिस पे जब उसको पैसा मिल गया उसी टाइम में कर दो टैक्स, उसी टाइम उसकी इनकम मान लो। तो an employee X Y Z limited का getting a salary fifty thousand per month, उसको पचास हज़ार पर मंथ मिल रहे, which becomes due on the last day, last day को ड्यू हो जाता है, बट उसको दिया जा रहा है अगले महीने के पाँच तारीख को। He is paid, he is paid the salary of April 2019 in advance. अप्रैल 2019 की सैलरी, अप्रैल 2019 की सैलरी उसको मार्च में ही मिल गई, ठीक है। Now compute the salary taxable for the assessment year. Assessment year इक्कीस बीस इक्कीस है तो ये उन्नीस बीस होगा। उन्नीस बीस का मतलब अप्रैल 2019 से लेके मार्च 2020, ठीक है। तो अब देखो क्या है यहाँ पे, he is paid salary of April 2019, इस अप्रैल 2019 की सैलरी एडवांस में उसको मिल गई, मार्च में ही मिल गई। तो भैया मार्च 2019 ना, फिर तो 18-19 के फाइनेंशियल प्रीवियस ईयर में वो इनकम कंप्यूट हो गई, तो इस बार अप्रैल 2019 में तो उसको कुछ मिलेगा नहीं। हम्म, अप्रैल 2019 की सैलरी इसको कब मिलनी चाहिए थी, मई में मिलती, ठीक है ना। तो मई में तो इसको पैसा मिलेगा नहीं, मई में इसको पैसा मिलेगा नहीं क्योंकि अप्रैल का वो ऑलरेडी मार्च में ले चुका है, तो मार्च का तो इसको अप्रैल में मिला होगा ना। तो देखो इसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखो अप्रैल 2019 से लेके मार्च 2020 इसको मिले पचास हज़ार, क्योंकि हर महीने के पाँच तारीख को, तो मार्च का, मार्च की जो सैलरी है उसको अप्रैल में पाँच तारीख को मिल गई है, तो अप्रैल से लेके पूरे के पूरे अगले साल के मार्च 2020 तक का पूरा बारह महीने तो इसको मिल ही गया, प्लस एक महीने का एडिशनल इसको मिला है, एक महीने का एडिशनल एडवांस मिला है ना इसको। तो ये देखो salary from April to March 2020 50,000 into twelve छः लाख हो गए, और advance salary of April 2019, 2019 अप्रैल का एडवांस सैलरी इसने ले लिया, तो एक महीने का एक्स्ट्रा उसको मिल गया। तो देखो टैक्सेबल इन मार्च 2017, तो ये हो जाएगा 50,000, तो सिक्स लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है।
Note, salary received in advance for April 2019 is included in the previous year 1920 on receipt basis, so it will not be included again in the previous year 2021। तो 2021 में इसको दोबारा इंक्लूड नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो ये यार ये मार्च 2017 नहीं है, ये मार्च 2019 है, ये इसको ठीक कर लेना। तो इसमें बस ये समझाने की कोशिश कर रहे थे कि देखो आपको 12 महीने की तो सैलरी मिली ही मिली है, ठीक है, एक महीने की एक्स्ट्रा सैलरी आपको मिली है अप्रैल महीने की, ठीक है। तो यहाँ पे इनको 13 महीने का टैक्स, 13 महीने की सैलरी पे टैक्स देना पड़ेगा। Now problem number 4 on pay scale और कैलकुलेशन ऑफ बेसिक पे। अब ये बेसिक पे की कैलकुलेशन है, देख लेते हैं एक बार क्या है क्वेश्चन। कई बार क्या होता है ना, जब आप गवर्नमेंट जॉब और का कोई फॉर्म भरोगे तो उस पर लिखा होता है 5200 से लेके 6000 से लेके 7500, इस टाइप से चीज़ें होती हैं। वो क्या होता है देखो, N join a private company on September 1 2013 in the pay scale of 14,000। 14,000 पर उसने ज्वाइन किया, 1,000 का एनुअल इंक्रीमेंट होता रहेगा। 14,000 से फिर आगे जाएगा 15,000, 16,000, 17,000, 18,000, हर साल एक एक हज़ार बढ़ जाएगा और ऐसा करते करते 30,000 तक जाएगा। Salary at the time of joining is fixed at 18,000। Joining के टाइम पे इसकी सैलरी फिक्स हुई 18,000, तो इसकी शुरुआत फिर 18 से आगे होगी, 19,000, 20,000। As per the terms of employment salary becomes due on the first day of the next month. भैया फर्स्ट डे को ड्यू हो जाएगा और अगले महीने के 5 तारीख को ये पे किया जाएगा। तो यहाँ वही चीज़ है फॉर द असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस, अब बीस इक्कीस के बताओ इसकी सैलरी क्या है। हम्म, प्रीवियस ईयर 1920 इन दिस केस, तो अगर असेसमेंट ईयर 2021 है तो प्रीवियस ईयर क्या हो जाएगी 19-20, एक साल जस्ट पहले। In this case N gets an annual increment. तो उसने ज्वाइन कब किया है, देखो ज्वाइनिंग डेट क्या है, सितंबर 1 2013। तो सितंबर 1 2013 से लेके अगस्त 2014 तक उसकी सैलरी 18 पे ज्वाइन किया, फिर अगले एक साल में 19 पे जाएगा। ऐसे करते करते हम आ जाएंगे अपने वाले पीरियड में, जो पीरियड है अप्रैल 2019 से लेके मार्च 2020। तो ये देखो हर साल उसका इंक्रीमेंट होता चला गया। फिर यहाँ पे आ गए हम एक सितंबर एक अट्ठाईस से 31 मार्च 2019। तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अगस्त, तीन दो पाँच, पाँच महीने हो गए। पाँच महीने इसकी सैलरी थी तेईस हज़ार और फिर बच गए सेवन मंथ। सेवन मंथ में उसकी सैलरी थी चौबीस हज़ार, तो तेईस हज़ार गुने पाँच और चौबीस हज़ार गुने सात, तो पूरे महीने की सैलरी यहाँ देखो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। हाँ, लेकिन यहाँ पे इस महीने में तो पाँच ही हो रहे हैं, लेकिन मार्च 2019 की भी सैलरी इसको अप्रैल में मिलेगी, तो टोटल तेईस हज़ार इसको छः महीने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखो एक दो तीन चार पाँच छः, सातवें महीने की सैलरी तो उसको अगले फाइनेंशियल ईयर में, मतलब मार्च की सैलरी तो अगले में मिलेगी, तो जब मिलेगी तब देखेंगे। तो इस बार इसको इधर मिल जाएगी छः महीने की, तो छः महीने इसके तेईस हज़ार रहेंगे और छः महीने इसके चौबीस हज़ार। तो ये याद रखना कि जो फर्स्ट मंथ में जो सैलरी इसको मिलेगी ना, वो पिछले साल के, पिछले मार्च की मिलेगी, तो इसलिए अप्रैल में भी तेईस, मई में भी, और इकतीस अगस्त तक तो बताया गया है कि वो तेईस है ही, तो उसको दिया जाएगा सितंबर में। अगस्त का पैसा सितंबर में दिया जाता है, तो छः महीने तेईस और छः महीने चौबीस हज़ार। तो ये सब बेसिक पे की कैलकुलेशन थी। अब यहाँ पे कैलकुलेशन ऑफ बेसिक पे, इसमें बस उस पर बताया था कि एक एक हज़ार रुपये करके इंक्रीमेंट होगा, यहाँ पे परसेंटेज बता दिया है कि भाई पंद्रह हज़ार छः सौ से लेके सड़सठ हज़ार चार सौ तक का पे स्केल है। और इसमें देख लो वो कब ज्वाइन करता है, एक जुलाई 2015 को उसने ज्वाइन किया है, तो पंद्रह हज़ार छः सौ पे उसने ज्वाइन किया, उसका तीन परसेंट निकालो, फिर आएगा उसका तीन परसेंट निकालो, फिर आएगा उसका तीन परसेंट, हर साल तीन तीन परसेंट की इंक्रीमेंट है। तो देखो एक जुलाई 2015 से तीस जून पंद्रह हज़ार छः सौ, फिर एक जुलाई दो हज़ार, अरे यार सोलह है सही, तीस जून दो हज़ार सत्रह तीन परसेंट का इंक्रीमेंट सोलह हज़ार अड़तालीस, फिर एक जुलाई सत्रह से अड़ता अठारह तीन परसेंट का इंक्रीमेंट, फिर अठारह से उन्नीस तीन परसेंट का इंक्रीमेंट, और उन्नीस से बीस तीन परसेंट का इंक्रीमेंट। हम अपने पीरियड में देख लेंगे कि हमारा पीरियड शुरू हो रहा है कब, अप्रैल 19 से मार्च 20। तो ये जो अप्रैल 19 में जो पैसा मिलेगा वो मार्च का मिलेगा, ठीक है ना। तो सैलरी रिसीव्ड अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल। तो यहाँ पे मार्च अप्रैल एक एक महीने पहले का कर दो, तो ये वाला जो पैसा है वो अप्रैल में मिलेगा। मार्च की सैलरी कब मिलेगी, अप्रैल में मिलेगी, तो अप्रैल में टैक्स कर देंगे। तो इसीलिए ये वाला पीरियड अपना टेबल बना लेना। और देखो हम अपने इस पीरियड में फॉल करते हैं, जब यहाँ पे सत्रह हज़ार छब्बीस और सत्रह हज़ार पाँच सौ सैंतीस है सैलरी, तो यहाँ पे चार महीने के लिए सत्रह हज़ार छब्बीस हो जाएगी और बाकी महीनों में सत्रह हज़ार पाँच सौ सैंतीस हो जाएगी। और इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो।
चलो अब आगे चलते हैं। Now meaning of salary, salary का मतलब क्या है? तो क्या हम इस सैलरी के पार्ट को भी अभी फिनिश करें या फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में चलते हैं? तो एक काम करते हैं, आगे की चीज़ें नेक्स्ट लेक्चर में करते हैं। आधे घंटे का क्लास हो गया है तो लंबी क्लास हो जाएगी, इसीलिए नेक्स्ट लेक्चर में बात करते हैं। अगर कुछ नहीं आया हो समझ में तो कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है, मैं दोबारा कोशिश करूँगा समझाने की। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, सैलरी का मतलब समझेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मन लगा के पढ़ो।